Welcome to our channel Patience Trader. दोस्तों आज मैं फिर से आपके पास आया हूं, आपके सामने आया हूं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। और ये टॉपिक आप बिलीव नहीं करेंगे, आज मैं आपको ऐसा एलोबरेट करूंगा, ऐसा आपको समझाऊंगा कि आपको विश्वास नहीं होगा कि क्या सच में ऐसा market structure होता है, क्या ऐसे की प्लेयर होते हैं जो मार्केट को डोमिनेट करते हैं। आज आप उन प्लेयर्स के बारे में जानेंगे, उन market structure के बारे में जानेंगे जो रियलिटी में एग्जिस्ट करता है। ठीक है, आज आप उन प्लेयर्स के बारे में जानेंगे जिनके बारे में आप सिर्फ सोचते हैं कि काश हम ऐसा बन जाते हैं। वो क्या है, कौन ऐसे प्लेयर हैं जो मार्केट को डोमिनेट करते हैं। ऐसा आपने सुना होगा कि एकदम मार्केट में बूम आ गया, एकदम इस स्टॉक का प्राइस यहाँ से यहाँ पहुंच गया। वो कौन करता है, कौन एकदम सडन मूव लाता है मार्केट में, आज आप उनके बारे में जानोगे। एकदम आप देखते होंगे कि एकदम 500 पॉइंट ऊपर, 400 पॉइंट नीचे गिर गया मार्केट, अचानक कैसे हो गया। किसी शेयर्स में, किसी स्टॉक में अचानक से एकदम सडन कोई मूव आता है, वो कौन प्लेयर करता है, वो किस market structure को फॉलो करता है, वो प्लेयर जो वो ऐसा मूवमेंट करता है। और आप किस market structure को फॉलो करोगे। देखिए, आपको शायद इस चीज़ से कोई फर्क ना पड़े दोस्तों, पर हमारा मेन मकसद है इस चैनल का कि आपको वो हर कॉन्सेप्ट क्लियर करना जो रियलिटी में होता है। अगर आप trading की दुनिया का बादशाह बनना चाहते हैं तो आपने अगर हमारी एक भी वीडियो देखी है तो आपको जान गए होंगे कि हम कॉन्सेप्ट को जब भी लेके आते हैं उसे पूरा 0 से Z तक कंप्लीट कर देते हैं। तो आपको ये बेसिक नॉलेज आनी चाहिए, बहुत ज़रूरी है। इसलिए ये market structure को हमने technical analysis में ही ऐड करा है कि ये इम्पोर्टेंट है। और technical analysis ही आपको पता है कि हमारी stock market का पार्ट है, सीरीज का पार्ट है जिसकी हम शुरुआत कर चुके हैं, जिसका नाम है zero to stock market hero series. उसी का पार्ट technical analysis है और उसी के अंदर हमने इस टॉपिक को लेके आए हैं कि आपको इसका महत्व समझ आए कि हाँ सच में ऐसा चीज होता है। क्योंकि आपको बेसिक जानने के लिए आपको आगे जब आप बेसिक से एडवांस तक पहुंचोगे तो एक स्ट्रेटजी आपको बनानी पड़ेगी, एक सेटअप बनाना पड़ेगा और उस सेटअप को आपको कहीं ना कहीं इसमें आप इंक्लूड करना चाहोगे। आपको एटलीस्ट पता होना चाहिए, वैसे मैंने आपको बताया है, आपको पता होना चाहिए कि आप किस तरह के ट्रेडर बनना चाहते हो, क्या आपके अंदर होना चाहिए कि हाँ मुझे इसको फॉलो करना है, मुझे बड़े प्लेयर को फॉलो करना है या मुझे इन market structure को फॉलो करना है। आपको पर्टिकुलर डिफाइन करना पड़ेगा अपने आप को। अगर आप ये सब जानना चाहते हो तो दोस्तों वीडियो में बने रहिएगा, हम एक एक चीज़ करके हर पॉइंट पे आएंगे कि क्या market structure होता है, क्या आपके लिए बेनिफिट होगा, किस market structure को आपको फॉलो करना है। और उसके बाद हम बात करेंगे प्लेयर्स की, की प्लेयर्स की, कि कौन मार्केट को डोमिनेट करता है, किस में इतनी ताकत है कि जो स्टॉक प्राइस को हिला सकता है। अगर आपको वो बनना है तो आपको क्या फॉलो करना पड़ेगा, वो सब हम बताएंगे इस वीडियो में। ठीक है, आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। My name is Narayan, you are watching Patience Trader. नमस्ते, let's get started.
तो हम बात कर रहे हैं दोस्तों market structure की। technical analysis में हमने इंक्लूड करा है market structure. आपको लगता होगा या technical analysis में market structure क्या काम, सीधा चार्ट पढ़ाओ ना। दोस्तों आप चार्ट पढ़ लोगे पर आपको एक पता होता है ना कि हमारा ये मकसद है, हमें इस मकसद को पाने के लिए ये स्टेप फॉलो करना पड़ेगा। तो आपको अगर रियलिटी में ट्रेडर बनना है, मार्केट को डोमिनेट करना है, आपको उस मुकाम पे पहुंचना है, अपने आप को इंक्लूड करना है उन बड़े प्लेयर्स में, तो आपको हर प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा, हर प्रोसेस सीखना पड़ेगा, बेसिक से बेसिक नॉलेज आपको आनी पड़ेगी। इसलिए अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो इस वीडियो देखने के बाद आप हमारी सीरीज शुरू करिए जो हम बना चुके हैं दोस्तों। आप बिलीव करेंगे कि हम हर कॉन्सेप्ट को बिल्कुल डीप एनालाइजेशन के साथ समझा रहे हैं कि आपने हर कॉन्सेप्ट छुआ तो आपका वो कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए, चाहे वो कैंडल स्टिक पैटर्न हो, चार्ट पैटर्न हो, या आपका रेसिस्टेंस सपोर्ट हो, या प्राइस एक्शन हो, या ट्रेंड एनालिसिस हो, या कोई भी इंडिकेटर हो। ठीक है, क्योंकि हमारा मेन मकसद है कि आपको 2-5 मिनट की ऊपरी बात बता के आपको इन्फ्लुएंस ना करें, आपको बेवकूफ़ ना बनाया जाए। ठीक है, अगर आप सीखना चाहते हैं तो आप टाइम देंगे, नहीं सीखना चाहते हैं, क्विक चाहते हैं तो आपको पता है, जैसे हम हमेशा बोलते हैं कि अगर आपको पैसा कमाना है तो सीख कर कमाइए, टिप्स पर ना कमाइए। ठीक है, और सीखने के लिए टाइम देना पड़ेगा दोस्तों, और टाइम देने के लिए आपको ये कॉन्सेप्ट सारे क्लियर करने पड़ेंगे। इसलिए आप सोच रहे हैं 2 मिनट की वीडियो, सर नारायण सर आप 2 मिनट की वीडियो, 5 मिनट की वीडियो क्यों नहीं बनाते, आप जल्दी से मुझे सीधा कंक्लूजन पे ले आइए, वो ही बताइए। नहीं दोस्तों, ऐसा नहीं होता, हम ऐसा नहीं करते, हम आपको भ्रमित नहीं करना चाहेंगे। हम चाहेंगे कि जो हमारा टारगेट है कि कम से कम 1 CR लोगों को, 1 करोड़ लोगों को हम अपनी वीडियो से प्रभावित करें, उनको समझाएं कि क्या रियलिटी कॉन्सेप्ट होता है, क्या मार्केट में रियल होता है वो कॉन्सेप्ट। उसलिए हमें चाहे टाइम देना पड़ रहा है कोई दिक्कत नहीं है, बस आप सीखने वाले होने चाहिए दोस्तों। ठीक है, तो आज हम बात करेंगे market structure की कि कौन लोग हैं यार, कैसा क्या मार्केट होता है। ठीक है, तो इस वीडियो देखने के बाद सीरीज शुरू करिए दोस्तों और जानिए कि क्या होता है रियलिटी में stock market और trading. ठीक है दोस्तों, what is mean by market structure? दोस्तों market structure एक फ्रेमवर्क होता है, एक रूल्स होते हैं। ठीक है, एक फ्रेमवर्क होता है, एक रूल्स होते हैं और उसमें पार्टिसिपेंट होते हैं।
जो उसको आकार देते हैं मार्केट को, जो मार्केट को निर्धारित करते हैं कि हाँ ये वाला मार्केट होना चाहिए, ये स्टॉक प्राइस होना चाहिए और ऐसे हमें काम करना चाहिए। ये आपको बिलीव करना पड़ेगा, ये आपको बिलीव करना पड़ेगा। आप ये सोचिए, आप कभी बैठे बैठे कभी आप सोचते होंगे यार ऐसा कैसे हो जाता है, एकदम स्टॉक का प्राइस एकदम ऊपर चला गया, इतना हाई चला गया, एकदम डंप हो गया, या सडन मूव आ गया, ऐसे क्या होता है? दोस्तों ये पार्टिसिपेंट ही हैं, ये पर्टिकुलर कोई market structure है जो जिसके अंदर वो ऐसे प्लेयर्स हैं जो ये काम करते हैं, जो हिम्मत रखते हैं कि हाँ हम स्टॉक प्राइस को हिला सकते हैं, हम स्टॉक प्राइस में ज़बरदस्त एक्शन ला सकते हैं। अगर आप सिर्फ कॉल पुट कॉल पुट में ही रहोगे तो दोस्तों कुछ नहीं हो पाएगा। आप सिर्फ टिप्स पे जाओगे और लॉस करके बैठ जाओ, और 3 महीने में जैसे होता है कि 3 महीने में मार्केट में बंदा भाग जाता है, 6 महीने में पैसा डुबो के भाग जाता है, वो हार मान लेता है, क्योंकि उसे रियलिटी नहीं पता होती, उसे रियलिटी नहीं पता होती, वो इसे गैम्बलिंग की तरह जज करने लगता है। पर ऐसा नहीं होता दोस्तों, ये एक स्ट्रक्चर है, ये एक फ्रेमवर्क है, ये एक फ्रेमवर्क है, एक रूल्स है, और उसमें रूल्स को उसमें करने वाले पार्टिसिपेंट हैं जो शेप करते हैं stock market को। और ये आपको समझना होगा कि हाँ ये होता है, इस पे आपको विश्वास करना होगा कि ये ही रियलिटी है, कोई अलग नहीं है कि कोई मशीन बैठी है हाँ जो वो कर रही है जी हमें तो पता ही नहीं क्या हो रहा है। ये सिर्फ ह्यूमन बीइंग है, हमारे जैसे ही लोग हैं जो एक स्टेप जो सेटअप बनाए हुए हैं और उसी पे फॉलो कर रहे हैं। उसी को आपको एनालाइज करना है तो उसके बारे में जानना पड़ेगा पहले कि होता क्या है वो। एनालाइजेशन करने के लिए भी आपको उसके लिए जानना पड़ेगा ना, आपको पता होना चाहिए कि ये market structure तो हमारा मोटो है, हमें इस market structure में पार्टिसिपेंट बनना है और हमें ये की प्लेयर बनना है, जिसके हम अभी बात करेंगे, और आप अपने आप को जज करोगे कि हमें कैसा बनना है। मकसद पता होना चाहिए कि हमें आगे कैसा प्लेयर बनना है, या हम हमेशा टिप्स पे ही काम करते रहेंगे तो हमारी ज़िंदगी टिप्स वाली रहेगी। हम सीख के काम करेंगे तो हमारे सीखने में हम सीख कर भी किस वाले स्टेप पे हम जाएंगे, किस स्टेज पे हम जाएंगे, किस स्ट्रक्चर को फॉलो करेंगे, क्या प्लेयर बनेंगे, वो आपको जानना जरूरी है, पता होना चाहिए आपको। ठीक है, market structure रेफर करता है ऑर्गेनाइजेशंस को। जैसे मैंने आपको बताया ये फर्म्स होती हैं, ये फर्म्स होती हैं और आपका प्लेयर्स होते हैं जो प्लेयर्स बैठ के बात करते हैं और चैनल कम्युनिकेशन होता है। चैनल कम्युनिकेशन आपने देखा होगा कि न्यूज़ चैनल को हम एक एग्जांपल के तौर पे लेते हैं कि वहाँ पे इन्फ्लुएंस होता है, आपका कम्युनिकेशन आपको बार बार दिखाया जाता है।
ये भी इसी का पार्ट है। आपको बार बार वही चीज़ दिखाई जाती है कि यहाँ पे ये हो रहा है, यहाँ पे इतनी फंडिंग आ रही, उसी स्टॉक के बारे में, उसी बारे में। तो वो क्या है, ये भी एक तरीके का आपको स्ट्रक्चर ही तो है, जिनका काम है आपको वही चीज़ बार बार दिखाना, आपको उसके लिए इन्फ्लुएंस कर देना कि हाँ भाई यही सच्चाई है। अभी हम जानेंगे कि वो किस स्ट्रक्चर में आते हैं, ठीक है। आप समझ गए कि market structure क्या होता है और ये सब क्या होता है, which they interact and determine how stock price are set and how trader are executed. जैसे मैंने आपको बताया, इस सब प्री डिफाइन सब कुछ होता है दोस्तों। ये सब बैठ के मीटिंग होती है, बातें होती हैं, तब ये डिसीजन लिया जाता है, क्योंकि उनके पास इतनी ताकत होती है, ताकत होती है पैसे में, वो पैसा लगाते हैं, वो स्ट्रेटजी लगाते हैं, वो ये काम करते हैं। अगर आप अभी स्टार्ट कर रहे हो तो आपको लगता होगा कि मैंने 2000 रुपये ही कॉल ले ली हो तो यार देख हमने प्रॉफिट लॉस कर, नहीं, वो इन्हीं 2-2 हज़ार रुपये हो लोगों को सोचते हैं, उनको ट्रैप करते हैं और पैसा लगाते हैं, इन्फ्लुएंस करते हैं। ये सब market structure के अंदर ये सब होता है, तो आपको जानना पड़ेगा, ठीक है। समझ गए दोस्तों आप। तो अब हम बात करेंगे कि कितने तरीके के market structure होते हैं, ठीक है। तो आप तैयार हैं दोस्तों? market structure पहला आता है परफेक्ट कॉम्पिटिशन्स। पहला market structure का टाइप आता है परफेक्ट कंपटीशन। ये क्या होते हैं? इसमें दोस्तों सेलर भी होते हैं और बायर्स भी होते हैं। इसमें इसे आप अपने ऊपर डाल के मान सकते हैं। अगर आप trading करते हैं, टिप्स पे ट्रेड करते हो या नॉर्मल ट्रेड करते हो या बिना किसी सेटअप उसके ट्रेड करते हो, आपको पता ही नहीं पता कि market structure क्या होता है, बस ठीक है हम सुबह उठे हैं, हमने ट्रेड कर ली और बंद कर दिया, हम ठीक है जो प्राइस मिला हमने उठा लिया, हमें नहीं पता, हमें प्राइस से मतलब ही नहीं, हमने ये मान के चल गया हमें तो प्राइस से मतलब ही नहीं कि प्राइस ऐसा हुआ ही क्यों, ये 326 का ही क्यों हुआ, हमें इससे मतलब ही नहीं, हमें तो ठीक है सामने दिखा हमने उठा लिया। ये वो स्ट्रक्चर पे आप आते हो। अगर आप ऐसा सोचते हो तो आप इस स्ट्रक्चर में आते हो जहां पे बायर्स भी होते हैं, सेलर्स भी होते हैं, जिनके पास no single participant has a power to set price, जिनके पास कोई ताकत नहीं होती अपने हिसाब से किसी स्टॉक प्राइस का प्राइस सेट करने की नहीं होती। आपको जो प्राइस मिला, आपको जो प्राइस मिला आपने उठाया, सेल करा, बाय करा, आपने अपने हिसाब से करा, आपने इतना सोचा ही नहीं। आप उस market structure में आते हो। अगर आप इसमें हो तो इसमें बेस्ट कॉम्पिटिशन्स में आप आते हो, जिसमें कोई सिंगल पार्टिसिपेंट ऐसा नहीं होता जिसके पास पावर होती है प्राइस सेट करने की। That means the individual trader have no influence on the stock market values and must accept the market price at the given time. जो उस प्रेजेंट पे टाइम जो उस प्रेजेंट टाइम पे प्राइस दिया हुआ है आपको उसे एक्सेप्ट करते हो, उस पर सेल बाय करते हो, बस ये आप इस स्ट्रक्चर को फॉलो कर रहे हो। आप समझ गए कि आप किस स्ट्रक्चर में आ रहे हो। स्टेप बाय स्टेप आप समझते जाइए, इसको नोट डाउन करिए, नोट डाउन जरूर करिए दोस्तों, क्योंकि नोट डाउन करने से आपके माइंड में रहेगा कि हाँ मैं इस स्ट्रक्चर को फॉलो कर रहा हूँ, अब मुझे इस स्ट्रक्चर पे मूव होना है। अब उस स्ट्रक्चर के मूव होने के लिए मुझे क्या प्रोसेस फॉलो करना है ये भी आपको समझना पड़ेगा। तो ये सब आपको नोट डाउन करना पड़ेगा, बार बार आपको अपने आप को समझाना पड़ेगा कि मुझे ये करना है, ये करना है, ठीक है। पता होना चाहिए कि हमारी मंजिल यहाँ पे है, समझ गए आप, ठीक है। तो ये होता है परफेक्ट कंपटीशन। अब सेकंड आता है दोस्तों मोनोपोलिस्टिक कॉम्पिटिशन्स। सेकंड क्या आता है दोस्तों? सेकंड आता है मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन। इसमें क्या होते हैं? इसमें दोस्तों सेलर्स आते हैं, इसमें दोस्तों सेलर्स आते हैं जो डिफरेंट डिफरेंट सर्विस और प्रोडक्ट प्रोवाइड करते हैं, मार्केट को देते हैं। सर्विस और प्रोडक्ट, मल्टीपल सर्विस और मैनी सर्विस और प्रोडक्ट मार्केट को देते हैं, ठीक है। जिनके पास ताकत होती है उस प्राइस को सेट करने की, पर एक बाउंड्रीज के साथ, एक लिमिटेशन के साथ। जो प्राइस तो सेट कर सकते हैं पर एक लिमिटेशन के साथ में। अगर मैं इसको एक आईपीओ के साथ लेके चलूं, अगर मैं इसको एक एग्जांपल आईपीओ का देता हूं इसमें, तो क्या इस तक वो आएंगे, क्या वो इससे सिमिलर है? आप सोचिए, जैसे मैं इसको आईपीओ के साथ कंपेयर क्यों कर रहा हूं, जैसे आईपीओ आता है तो प्राइस कंपनी सेट करती है, पर उसके पास जो नॉर्म्स होते हैं, जो वैल्यूएशन होती है, उसके हिसाब से वो प्राइस सेट करती है। पर ऐसा नहीं है ना, एक बाउंड्रीज हो गई ना, एक नॉर्म्स तो है। जो एनएसई बीएसई के पास वो जाते हैं तो उनके बोलते हैं भाई हमें ये प्राइस चाहिए, वो ठीक है जी आपका वैल्यूएशन इतना है, आपके पास इतनी फंड है, इतनी वैल्यूएशन कंपनी की है, आप इतना सेट कर सकते हो, ठीक है। पर ऐसा तो नहीं है कि वो अपनी वैल्यूएशन से ज़्यादा आप सेट कर देंगे, उनके पास कोई रूल नहीं है, कोई बाउंड्रीज नहीं है। अगर उनकी वैल्यूएशन 100 रुपये पर शेयर बैठ रही है और वो उसे 10,000 रुपये बेच सकते हैं, क्या ऐसा है? भाई शेयर्स तो उनके हैं, कंपनी तो उनकी है, कैसा है? नहीं दोस्तों, लिमिटेशन होती है, बाउंड्रीज होती है, पर हाँ ऐसा है कि उनके पास एक लिमिट कंट्रोल होती है कि कोई एक सिंगल प्लेयर डोमिनेट नहीं करता मार्केट में। They have limited control over their own price. Shares उनके हैं, सब कुछ उनका है, ठीक है, पर वो पावर नहीं है, मतलब इतनी पावर नहीं है, खुली पावर नहीं है।
बाउंड्रीज हैं, लिमिटेशन है, उसके बेस पे वो प्राइस करते हैं। हाँ भाई ठीक है, हमारी वैल्यूएशन 100 रुपये निकली है तो 102, 105, जो उनके लाइंस होंगे जी हाँ इनके बीच में आप लाइंस में आप कर दीजिए, वो आप कर सकते हो, पर एक बाउंड्रीज के साथ में, एक लिमिटेशन के साथ में। ठीक है, तो आप समझ गए कि मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन का स्ट्रक्चर क्या होता है। आप समझ गए कि इस पे जाना है या उसके बाद अपनी कंपनी इकट्ठा अपनी कंपनी बना के फिर हमें मार्केट में उतरना है, मोनोपोलिस्टिक स्ट्रक्चर को फॉलो करना है। तो आप ये माइंड में रखिए, आपको टर्म्स पता होनी चाहिए, आपको टर्म्स पता होनी चाहिए, आपको हर बड़ा प्लेयर की तरह सोचना है तो आपको टर्म्स पता होनी चाहिए कि now we are in perfect competition but we are going to move on monopolistic competition. भाई हम अपनी कंपनी बनाएंगे, उसमें हम आईपीओ लाएंगे और हम इस स्ट्रक्चर को फॉलो करेंगे। तो आपको ये नहीं बताना, आपको फंडिंग के टाइम पे आपको बड़े प्लेयर को अपने आप को एलिब्रेट करने के लिए ये नहीं पता, आपको बोलना है सर भाई हम तो मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन के market structure फॉलो करेंगे। अब सामने वाला स्मार्ट हुआ तो वो समझ गया, अच्छा भाई मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन मतलब इसका मतलब ये इसकी बात कर रहे हैं कि भाई प्राइस तो हम सेट कर सकते हैं अपने शेयर्स का, पर एक बाउंड्रीज के साथ में, अनलिमिटेड नहीं, बाउंड्रीज के साथ में, पर एटलीस्ट आपके पास है तो इतना। तो ये भी होता है। एक तो हो गया आपका कि हमारे पास कुछ है नहीं भाई, जो प्राइस मिला अच्छा ठीक है हमने ले लिया। एक और ठीक है भाई अपने पास ताकत है, पर इतनी ताकत नहीं है कि हम अपने हिसाब से ओवर कंट्रोल कर दें। समझ गए आप? Second point, second market structure क्या होता है, ठीक है, मूव ऑन करें थर्ड पे। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लग रही है, आपको लग रहा है कि हाँ बहुत वैल्यूबल है, तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, ठीक है, और हम जल्दी से मूव होते हैं अपने थर्ड market structure पे, ठीक है। थर्ड आता है आपका दोस्तों ओलिगोपॉली। थर्ड आता है आपका दोस्तों ओलिगोपॉली, बिग प्लेयर्स जो मार्केट को डोमिनेट करते हैं। ये मार्केट है, फ्यू लार्ज प्लेयर्स होते हैं डोमिनेट the market, जिनके पास ये ताकत होती है कि वो स्टॉक के प्राइस को हिला सकते हैं दोस्तों। ये वो प्लेयर होते हैं, ये वो market structure को फॉलो करते हैं, वो प्लेयर ये इस market structure को फॉलो करते हैं। बड़े प्लेयर ओलिगोपॉली को फॉलो करते हैं। अगर वो किसी स्टॉक प्राइस को हिला सकते हैं तो वो समझ जाइए कि वो जो प्लेयर है वो इस market structure में आ रहा है, कि वो इस market structure में आ रहा है। आपने सुना होगा कि उसने इतने अरब करोड़ रुपए या इतने हजार करोड़ रुपए उसमें इन्वेस्ट कर दिया और प्राइस एकदम मूव हो गया, या उसने इतनी फंडिंग एकदम निकाल ली तो प्राइस हिल गया। तो उसके अगर कुछ प्राइस, उसके कुछ शेयर्स खरीदने या बेचने से, उसके शेयर्स को खरीदने बेचने, उसके मूव से कुछ अगर हलचल हो पा रही है तो इसका मतलब समझिए कि वो इस market structure को फॉलो कर रहा है, ओलिगोपॉली को। ठीक है, वो ओलिगोपॉली को फॉलो कर रहा है उस market structure को, कि उनके पास these player have a significant control over the price and their action can greatly influence the market. जाहिर सी बात है, अगर उनके स्टेप से कोई मार्केट, stock market हिल रहा है ना, तो इसका मतलब उनके पास ताकत है। तो आपको फोकस करना है इनकी चालों पर, इस market structure को आपको फॉलो करना है, क्योंकि आपको पता है कि अगर ऐसे प्लेयर इस market structure को फॉलो कर रहे हैं और हम भी इसी market structure को फॉलो करें, कीप आइज रखें, मतलब बहुत फोकस रखें इस market structure को, तो आप trading में कभी भी मात नहीं खाओगे दोस्तों। तो स्टेप बाय स्टेप ही होगा। आपको अगर ओलिगोपॉली market structure को फॉलो करना है तो आपको हर चीज आनी पड़ेगी, आपको बेसिक आना पड़ेगा दोस्तों, फंडामेंटल आपका क्लियर होना पड़ेगा, जिसके लिए आपको वो सीरीज देखनी ही पड़ेगी जो हम बेसिक टू एडवांस लेके आए हैं, वो भी बिल्कुल डीप एनालाइजेशन के साथ। हर कॉन्सेप्ट को, कॉन्सेप्ट उठाया तो भाई क्लियर करना है, ये नहीं छोड़ना कि उसका अब बाद में देखेंगे, पार्ट 3 निकालेंगे, 4 निकालेंगे, फालतू का करेंगे, नहीं दोस्तों। ठीक है, आप समझ गए कि क्या होता है ओलिगोपॉली market structure. कुछ प्लेयर्स होते हैं लार्ज, कुछ ऐसे फ्यू प्लेयर्स होते हैं जिनके पास डोमिनेट होता है मार्केट को, जो खिला सकते हैं स्टॉक प्राइस को। समझ गए, मूव होते हैं फोर्थ पे। ठीक है, एक होता है दोस्तों लास्ट आपका मोनोपोली। मुझे उम्मीद है कि आपने ये कभी नाम सुना नहीं होगा, और सुना होगा तो आपको एग्जैक्ट मतलब नहीं पता हो, जो मैंने बहुत इजी लैंग्वेज में यहाँ लिखा है, बहुत इजी लैंग्वेज में लिखा है कि आपको पढ़ते ही समझ आ गया, भाई ठीक है यार, हाँ सर ने बिल्कुल सही बताया। बहुत इजी लैंग्वेज में, कोई बड़ी चीज नहीं, पर आपको एग्जैक्ट मतलब पता होना चाहिए कि होता क्या है। इसके ऊपर पर्टिकुलर एक वीडियो बनाने की जरूरत नहीं है दोस्तों, मैं उसके ऊपर 2 घंटे ही वीडियो बना दूं और एग्जैक्टली मैं पता यही चले, हमें समझ आ गया भाई ये market structure अब इसे फॉलो करना। अब इस फॉलो करने के लिए क्या प्रोसेस होगा ये मैं आपको बता चुका हूं कि आपको सीधा सीधा हर कॉन्सेप्ट क्लियर करना पड़ेगा, आपको सीरीज देखनी पड़ेगी, फिर आपको जज करना पड़ेगा अपने आप को कि हाँ मुझे ये बना। अभी मैं बात करूंगा उनकी प्लेयर्स की भी कि आप कैसे की प्लेयर्स बनोगे। market structure तो ठीक है कि market structure हमें पता चल गया भाई ठीक है, अब से हम इस market structure को फॉलो करेंगे। अब उस market structure फॉलो करने के लिए क्या की प्लेयर होते हैं, कौन वो प्लेयर बनना है, उनके नक्शे कदम पे क्या चलना है, इंसान जो पार्टिसिपेट कर रहा है उस पार्टिसिपेट के आपके फुटप्रिंट्स को कैसे पकड़ोगे, कैसे उसके नक्शे कदम, वो भी मैं बताऊंगा अभी आपको कुछ ही देर में इसके बाद में। ठीक है, तो आप समझ गए मोनोपोली क्या होता है। मोनोपोली दोस्तों क्या होता है, ये एक सिंगल प्लेयर एग्जिस्ट होता है, इसमें वन मैन आर्मी।
वन मैन आर्मी होता है इसमें, ठीक है। ये वन मैन आर्मी होता है जो कंप्लीट डोमिनेट करता है ओवर the market. सिर्फ एक आदमी होता है इसमें, ओनली वन प्लेयर एग्जिस्ट होता है, giving them complete dominates over the market. This player has the power to set price at their discretions. एक सिंगल प्लेयर है जिसके पास इतनी ताकत होती है, समझ रहे हैं आप। ये भी market structure होता है, तो इसे नोट डाउन करिए। कुछ भी अगर हो रहा है stock market तो उसका कुछ मतलब होता है दोस्तों, वो मतलब पता होना चाहिए। क्या आपने कभी सुना था कि ऐसा भी हो, ऐसा प्लेयर कभी शायद सुना होगा, पर वो क्या है? वो दोस्तों मोनोपोली स्ट्रक्चर है। वो मोनोपोली स्ट्रक्चर को फॉलो कर रहा है, जिसके पास सिंगल प्लेयर होता है, जिसके पास इतनी पावर होती है, वो अपने हिसाब से उस स्टॉक का प्राइस सेट कर सकता है कि भाई अब रिलायंस का पावर, या रिलायंस एज एन एग्जांपल मैं बता रहा हूँ कि स्टॉक का प्राइस ABC stock का प्राइस 456 रुपये होना चाहिए, तो भाई 456 ही होना चाहिए, मैं अपने हिसाब से सेट करूंगा उसे। वो उस हिसाब से उसकी वैल्यूएशन करता है, उस हिसाब से उसमें इनपुट एफर्ट डालता है, जो भी उसका प्रोसेस होता है। समझ गए आप? तो ऐसा भी प्लेयर होते हैं। तो कितनी रोमांचक दुनिया है stock market की, कुछ कंप्राइज नहीं है, कुछ भी ऐसा नहीं है कि जो आप ऐसा कर सकते हो, सब कुछ प्रीडिफाइन है। बस आपको घुसना है, डीप में जाना है, क्योंकि आप डीप में जितना जाओगे, जितना सीखोगे, आपको उतनी नॉलेज गेन होगी। जितनी आपको नॉलेज गेन होगी, आपको कभी कोई मात नहीं दे पाए। आप भी डोमिनेट करोगे मार्केट को। जैसे ये market structure को फॉलो करते हैं, आप भी इसी market structure को फॉलो करो, आप भी इनमें से किसी market structure को फॉलो करो और उसमें इनहेंस करो अपने आप को। समझ गए कि which can significant impact stock price. जो बिल्कुल, जो यार, जो बंदा किसी स्टॉक प्राइस को अपने हिसाब से चला सकता है वो तो मार्केट में हिला देगा। तो अगर हमें ऐसे प्लेयर के बारे में पता चल जाए, अभी हम थोड़ी देर में बात करेंगे, हमें ऐसे प्लेयर के बारे में पता चल जाए जिसका हमें पता हो भाई ये इस प्राइस को हिला सकता है, ये इस प्राइस को हिला सकता है, तो वो आपको फुटप्रिंट ढूंढने हैं, वो आपको एनालाइजेशन करना है, वो आपको की प्लेयर बनना है, और वो की प्लेयर बनने के लिए आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। ठीक है, रास्ता हम आपको दिखा रहे हैं, चलना आपको पड़ेगा दोस्तों, चलना तो आपको ही पड़ेगा। समझ गए आप कि वो क्या होता है कि action of this solo player is crucial for trader in such a market structure. बिल्कुल यार, बिल्कुल बिल्कुल, एक सोलो प्लेयर ही है जिसका बहुत बड़ा महत्व है यार। तो आप समझ गए क्या market structure होते हैं। चारों market structure मैंने आपको समझा दी, और चार ही market structure होते हैं दोस्तों trading की दुनिया में, stock market में।
ठीक है। इसके अलावा भी अगर आपको लगता है कि कोई और market structure होता है, वैसा नहीं होता, क्योंकि आपको पता है कि हम जब भी कोई वीडियो लेके आते हैं, जब भी कोई टॉपिक लेके आते हैं, तो हम पूरा डीप एनालाइज करके ही लेके आते हैं कि आपको जरा सा भी, थोड़ा सा भी आपको चूक ना रहे हमारी तरफ से कि ये छूट गया। फिर भी अगर आपको लगता है कि सर इसके अलावा भी कोई और market structure होता है, तो आप जल्दी से मुझे कमेंट करके बताइएगा, या जब मैं वीडियो के लास्ट में आपको अपनी ईमेल आईडी दूंगा वहां पे भी आप मुझे भेज सकते हैं पूरा के करके कि सर देखिए ये market structure इसके अलावा भी होता है, उसके ये फायदे या ये नुकसान होते हैं। ठीक है, ठीक है, हम उसे अपडेट कर देंगे। पर मुझे पता है, जैसे हमें कहते हैं, हम बहुत एनालाइज करके हर वीडियो पर बहुत काम करके मेहनत करके आपके लिए ऐसा डिज़ाइन बना के बहुत सिंपल कि आपको अच्छा लगे। देखिए, पढ़ने के लिए आपको थोड़ा सा एनवायरनमेंट क्रिएट करना पड़ता है। ये सब चीज़ हम क्यों करते हैं? हम चाहे तो बिल्कुल डायरेक्ट आपको लिख के दे दें या ऐसा कुछ लिख दें जो नॉर्मल हम लिखते हैं। ये कहीं से कॉपी पेस्ट नहीं करा हुआ दोस्तों, ये कंटेंट कहीं से कॉपी पेस्ट नहीं करा, ये हम मेहनत करते हैं आपके लिए, ये कंटेंट लिखते हैं शॉर्ट में, इजी वे में कि आपको समझ आ जाए। ठीक है दोस्तों, आप समझ गए। अब आगे बढ़ते हैं और हम बात करते हैं की प्लेयर्स की। ठीक है, की प्लेयर्स डिफरेंट डिफरेंट टाइप के हमने market structure पढ़ लिए। ठीक है, 4 टाइप के market structure होते हैं जो हमने पढ़ लिए, बहुत अच्छे से पढ़ लिए और बहुत समझ गए हम। मुझे उम्मीद है आपने नोट्स बनाए होंगे, नहीं बनाए तो कोई दिक्कत नहीं, दोबारा से वीडियो देखिए और बनाइए नोट्स। ठीक है, अब हम जानते हैं कि इन market structure को कौन कौन से पार्टिसिपेंट होते हैं, कौन कौन से प्लेयर होते हैं और आप किस प्लेयर की कैटेगरी में आते हो या आप क्या कौन सा प्लेयर बनना चाहते हो, कौन से वो मेन प्लेयर होते हैं जो मार्केट को हिला सकते हैं। स्ट्रक्चर पढ़ लिया आपने, पर उन स्ट्रक्चर को में आते कौन से प्लेयर हैं, वो कौन से प्लेयर होते हैं, उनकी टर्म्स क्या है, उनकी टर्म्स क्या है, वो आपको पता होना चाहिए, जिसके बारे में हम बात करेंगे। ठीक है, तो वीडियो शुरू करते हैं इस टॉपिक के साथ में, की प्लेयर। ठीक है, तो पहला है दोस्तों इंडिविजुअल रिटेल इन्वेस्टर। ये कौन होते हैं दोस्तों? इंडिविजुअल रिटेल इन्वेस्टर होते हैं जो पर डे ट्रेड करते हैं।
ठीक है, जिनका काम है सुबह 9 बजे उठना और ट्रेड करना और फिर बस खत्म, चाहे उनके पास सेटअप हो या ना हो। सेटअप वाले भी रोज ट्रेड करते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। पर इनके पास क्या होता है, जो बड़ी ऑर्गेनाइजेशन होती है, बड़ी बड़ी फर्म होती है, उनके पास क्या होता है, बहुत एक्सपेंसिव टूल्स होते हैं, पूरा सेटअप होता है, वो सेटअप पे काम करते हैं, ठीक है। पर वैसी सुविधा रिटेल इन्वेस्टर के पास नहीं होती। आपने देखा होगा कि बड़े बड़े जब आप अगर ऑर्गेनाइजेशन अपना कभी सेटअप दिखाते हैं तो आपको देखा कि उनके पास 5-5 10-10 स्क्रीन होती है, पूरी टीम होती है, एनालाइजेशन पूरी टीम बैठी होती है। रिटेल इन्वेस्टर के पास ऐसा नहीं होता, वो खुद से ही एफर्ट करता है, खुद से ही सेटअप करता है, खुद से ही सब कुछ करता है। प्रॉफिटेबल होता है, मैं ये नहीं कह रहा कि प्रॉफिटेबल नहीं होता, प्रॉफिटेबल होता है, पर जो सुविधा बड़ी ऑर्गेनाइजेशन के पास होती है वो सुविधा इनके पास नहीं होती। वो होते हैं की प्लेयर पहले रिटेल इन्वेस्टर। अब मुझे उम्मीद है कि अगर आप वीडियो देख रहे हो तो आप इनमें से ही एक की प्लेयर होंगे, आप अपने आप को की प्लेयर समझ रहे होंगे रिटेल इन्वेस्टर, और ये बात सच है। पर कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि अगर आपके पास प्रॉपर सेटअप है आप प्रॉफिटेबल बन सकते हो, ठीक है। तो आप अगर पर डे ट्रेड कर रहे हो और आपके पास ज्यादा सुविधा नहीं है फिर भी आप प्रॉफिट करो, कोई दिक्कत नहीं है। आप प्रॉफिट नहीं करें फिर भी कोई दिक्कत नहीं है। तो आप इस कैटेगरी में आओगे, आप इंडिविजुअल रिटेल इन्वेस्टर की कैटेगरी में आओगे। आप समझ गए। अब हम मूव करते हैं सेकंड की प्लेयर पे। सेकंड होता है दोस्तों इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर। इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर का क्या मतलब है दोस्तों? इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर में आते हैं दोस्तों म्यूचुअल फंड, ठीक है, इसमें आते हैं म्यूचुअल फंड आते हैं, पेंशन फंड आते हैं और अदर लार्ज ऑर्गेनाइजेशन आती है जो इन्वेस्ट करती हैं पर किसी दूसरे के बिहाफ पे। जैसे आपने म्यूचुअल फंड के बारे में सुना होगा, अगर आपने दोस्तों एसआईपी और म्यूचुअल फंड की वीडियो अभी तक नहीं देखी तो मैंने एक वीडियो बना दी है जिसमें मैंने डीप एनालाइजेशन करके बताया है कि क्या आपके लिए बेस्ट होगा, म्यूचुअल फंड या एसआईपी, आप किस में पैसा अच्छा कमा सकते हैं, किस में आपको प्रॉफिट अच्छा हो सकता है, ठीक है। तो वो जो हम म्यूचुअल फंड एसआईपी की बात करते हैं, म्यूचुअल फंड की बात करते हैं, उसमें क्या होता है, उसमें हम एक कंपनी को हायर करते हैं, आप उस कंपनी में अपना पैसा देते हैं और वो हमारे बिहाफ पे ट्रेड करती है। तो क्या हम अकेले होते हैं? नहीं दोस्तों, उसमें मल्टीपल लोग होते हैं। तो वो पैसा जब वो बड़ा पैसा लगाते हैं तो उनके पास एक सेटअप होता है, एक प्रोसेस होता है। वो होते हैं इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर जो फर्क डालते हैं मार्केट में। आप सपोज करिए हम एक एक बंदे हैं, पर जब कंपनी होती है जब वो हमारे लाख बंदे के पैसे एक साथ किसी स्टॉक में डालेगी तो उसके लिए पैसा चाहिए। वो हमें प्रॉफिट क्यों देते हैं, क्यों बोलते हैं कि हाँ हम आपको 12.5% 13% का रिटर्न साल का दे देंगे, क्यों देंगे? क्योंकि उनका प्रॉपर सेटअप होता है।
वो मार्केट को डोमिनेट करना जानते हैं। वो जानते हैं कि हाँ अगर हम इस स्टॉक में इतना पैसा इन्वेस्ट करेंगे तो मार्केट हिल सकता है, तो इसलिए मार्केट गैम्बलिंग नहीं है। मैंने इसके ऊपर भी एक वीडियो बनाई है दोस्तों। जो बंदे सोचते हैं कि stock market और गैम्बलिंग जुआ एक है, वो नहीं है दोस्तों। वहां भी मैंने डीप एनालाइज करके आपको पॉइंट टू पॉइंट बताया है कि क्यों stock market और गैम्बलिंग जुआ अलग है, और एक है तो किस हद तक है, कैसे आपको उसको जज करना चाहिए, कैसे आपको समझना चाहिए कि हाँ stock market अलग है और गैम्बलिंग अलग है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो इस वीडियो देखने के बाद वो वीडियो जरूर देखेगा दोस्तों, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर की। ये कौन होते हैं? ये दोस्तों वो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर होते हैं, वो ऐसे फंड हाउस होते हैं, ऐसे पेंशन फंड होते हैं जो किसी और के बिहाफ पे, किसी और के बिहाफ पे ट्रेड करते हैं, इन्वेस्ट करते हैं। और जाहिर सी बात है अगर वो इतने पैसे के साथ ट्रेड करते हैं तो बिना सेटअप पे काम नहीं करेंगे। वो इतनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन चलाएंगे तो बिना सेटअप के काम नहीं करेंगे। उनके पास एक प्रॉपर टीम होती है, बहुत एक्सपेंसिव टूल्स होते हैं, एक प्रॉपर सेटअप होता है जिसके बेस पे वो इन्वेस्ट करते हैं, जिसके बेस पे वो ट्रेड करते हैं, चाहे वो स्टॉक में हो, कमोडिटी में हो, करेंसीज में हो, ठीक है, गोल्ड में हो या किसी में भी हो, ठीक है। तो वो होते हैं इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर। तो आप समझ गए कि आप किस कैटेगरी में आ रहे हो और आपको कहां कहां मूव करना है। मैं आपको ये भी हिंट देता जा रहा हूं कि अगर आप इस ये के या आप ये की प्लेयर हो तो आप यहां से यहां पे मूव हो सकते हो, पर कैसे, उसके लिए आपको जो हमारी सीरीज चालू हो गई है zero to stock market hero series, वो आपको देखनी पड़ेगी दोस्तों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तीसरे की प्लेयर पे। तीसरा है दोस्तों market makers. Market makers, market makers के नाम से आप समझ गए होंगे ये कौन होते हैं। ये दोस्तों वो होते हैं जो मार्केट को चलाते हैं, जो मार्केट में liquidity देते हैं। ये वो प्लेयर होते हैं जो किसी स्टॉक में लाखों लाखों करोड़ों करोड़ों रुपए डालते हैं, सेल करते हैं, बाय करते हैं, जो liquidity देते हैं। आपने देखा होगा जब भी आप शेयर्स कोई खरीदते होंगे तो उसमें वॉल्यूम कितनी ज्यादा होती है। अगर हम टॉप मोस्ट की बात करें, ठीक है, उसमें क्या है, जैसे आपने 100 शेयर एकदम खरीदे, आपने तुरंत एग्जीक्यूट हो गए, बेचे तुरंत हो गए। ऐसा क्यों होता है भाई? खरीदने बेचने के लिए आमने सामने बंदा तो होना चाहिए। अगर आप खरीद रहे हैं तो सामने सेलर भी होना चाहिए, और आप बेच रहे हैं तो सामने बायर भी होना चाहिए। ऐसा क्यों होता है? ये वो प्लेयर होते हैं जो ये चीज प्रोवाइड करते हैं, जो आसानी से आपके शेयर एग्जीक्यूट होते हैं, स्टॉक एग्जीक्यूट होते हैं, वो इनकी बेस पे होते हैं दोस्तों।
क्योंकि आप तो 50-50 शेयर, 100-100 शेयर खरीदते बेचते हो, पर जो बिग प्लेयर होते हैं, जो मार्केट मेकर्स होते हैं, मैं इन की प्लेयर की बात कर रहा हूं दोस्तों, जो मार्केट मेकर्स होते हैं वो क्या करते हैं, वो liquidity प्रोवाइड करते हैं आपको। वो लाखों करोड़ों रुपए इन्वेस्ट करते हैं, तुरंत बाय करते हैं और सेल करते हैं। अगर दो कंपनियां बैठी हैं तो वो लाख करोड़ रुपए वो बेचेगा, वो खरीदेगा, वो बेचेगा, वो बेचेगा। पर इसके इनके फायदे क्या होंगे, इससे हमें फायदा क्या मिलता है कि हम जो रिटेल इन्वेस्टर हैं, जब हम खरीदते बेचते हैं शेयर्स को तो हमारे आसानी से एग्जीक्यूट हो जाते हैं, हमें वेट नहीं करना पड़ता। अगर हम liquidity शेयर्स को चूज करते हैं तो उसमें आपने देखा होगा कि उसमें वेट करना नहीं पड़ता हमें, तुरंत हम शेयर्स को खरीद सकते हैं, बेच सकते हैं। वो होते हैं मार्केट मेकर्स, ठीक है। They help facilitate trader and ensure smooth transaction. जैसे मैंने आपको अभी बताया कि स्मूथ ट्रांजैक्शन होती है हमारी, हमें दिक्कत नहीं होती। तो वो किसके बेस पे होती है? मार्केट मेकर्स के बेस पे, जो पैसा डाल के खेलते हैं बड़ा बड़ा। समझ गए आप कि किस किस तरह के प्लेयर होते हैं, कौन मार्केट को चलाता है, इसकी भी डिफ्रेंशिएट मैंने आपको कर दी दोस्तों कि हर किसी को एक जैसा मत तोलिए, हर किसी को एक जैसा मत तोलिए दोस्तों। सबकी अपनी अपनी पहचान है stock market में। बस आपको समझना होगा कि हाँ मुझे ये स्ट्रक्चर फॉलो करना है जो मैंने आपको कुछ देर पहले बताया था, और मुझे ये की प्लेयर बनना है। अब उसके नक्शे कदम पे चलने के लिए मुझे क्या प्रोसेस करना पड़ता है वो आप ढूंढना पड़ेगा आपको, वो आपको पढ़ना पड़ेगा। पर एक हमारा मकसद होना चाहिए कि हाँ भाई मुझे ये क्लियर करना है तो इसके लिए क्या प्रोसेस है, पर पता तो होना चाहिए कि हाँ मुझे ये बनना है। अगर हमें पता ही नहीं है कि हमें क्या स्ट्रक्चर फॉलो करना है तो हम क्या करेंगे, भाई ये टिप्स दे दे, भाई ऐसा कर ले, भाई वैसा कर ले। नहीं, हमें पहले मकसद क्लियर करना है। अगर हमें IT clear करना है तो हमें IT पहले माइंड में आनी तो चाहिए कि IT हमें क्लियर करना है, तो उसके लिए अब क्या करना चाहिए, हमें क्या कौन सी क्लास में क्या सब्जेक्ट पास करना चाहिए, पहले हमें पता चला कि हमें क्या बनना है, ठीक है। उसके बाद कहना कि अब उसके लिए क्या जरूरी है। अगर वो क्लास पास करने के लिए, IT मुझे क्लियर करने के लिए, वो संस्थान में एडमिशन लेने के लिए अब मुझे क्या जरूरी है, कौन सी क्लास की पढ़ाई ज्यादा जरूरी है, कौन से सब्जेक्ट मुझे ज्यादा पढ़ना है, फिर हम उस पर आते हैं, फिर उस पर काम करना था। तो हर चीज का एक स्ट्रक्चर बना हुआ दोस्तों, आपकी जिंदगी का भी एक स्ट्रक्चर बना हुआ है। अगर आपको कोई मुकाम हासिल करना है तो उसके लिए पहले आपको वो मुकाम तो सोचना पड़ेगा ना कि हाँ मुझे ये बनना है, उसके लिए क्या बनने के लिए क्या जरूरी है, फिर वो आपको धीरे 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 उसके बारे में पढ़ना पड़ेगा।
या पहले आप सिर्फ पढ़ोगे कि सब पढ़ लिया, संस्कृत भी पढ़ ली, इंग्लिश, उर्दू, हिंदी सब पढ़ ली, और फिर लास्ट में आपको सोच रहे अब मैं इसमें क्या करूं। पहले आपको पता करना होता है कि मुझे क्या बनना है, अब फिर उस बनने के लिए मुझे क्या जरूरी है, फिर वो काम करना पड़ता है। इसलिए अगर आप trading है तो trading में आपको क्या चाहिए, सेटअप चाहिए। और सेटअप चाहिए तो माइंड में आ गया हाँ मुझे सेटअप पे काम करना, अब उस सेटअप के लिए क्या क्या जरूरी है, और सेटअप के लिए आपको ये बनना जरूरी है, आपको पता होना चाहिए कि मुझे सेटअप बनने के लिए क्या market structure मुझे फॉलो करना है और कौन सा की प्लेयर बनना है, ये भी इसी में पार्ट होगा दोस्तों। ठीक है, तो आप समझ गए। अब एक आता है दोस्तों specialist market makers. Specialist market makers ये कौन से प्लेयर होते हैं? आपने बहुत सारे एग्जाम्पल सुने होंगे, राकेश झुनझुनवाला, ऐसे बहुत ज्यादा की प्लेयर सुने होंगे, बहुत बड़े बड़े। ये क्या होते हैं? क्या ये रोज हर कंपनी में बैठते हैं, हाँ जी आज इसकी खबर उड़ रही है चल इसमें पैसा लगा देते हैं भाई, अच्छा फोन पर है ये कंपनी नहीं आई चला देते हैं, ऐसा होता है? नहीं दोस्तों। आपने सुना होगा कि जो बड़े बड़े प्लेयर्स होते हैं उनके पास कुछ कंपनियां होती हैं कि हाँ भाई एशियन पेंट में बंदा अपने 20 साल से पैसा लगाए हुए है, या टाइटन में उसने 25 साल से पैसा लगाया हुआ है, या जो MRF है इसमें इतने साल से पैसा लगाया हुआ है। तो ये प्लेयर क्या होते हैं? ये प्लेयर वो स्पेशलिस्ट प्लेयर होते हैं जो कुछ सेक्टर या कुछ स्पेसिफिक स्टॉक पे काम करते हैं, जो उनके बारे में सोचते हैं, उनके बारे में एनालिसिस करते हैं और उसमें पैसा कमाते हैं। उनको दीन दुनिया का कोई मतलब नहीं होता, उनको नहीं मतलब होता कि उस प्राइस में क्या हो रहा है क्या हो रहा है, उनको कोई मतलब नहीं। उनको मतलब है कि जो मैंने स्पेसिफिक सेक्टर चूज करा है, सेक्टर स्पेसिफिक सेक्टर का मतलब आप समझे, इसका मतलब जैसे हमने चूज कर लिया पेंट, जैसे ईवी, एआई, ठीक है, टायर्स हो गया, बैटरीज हो गई, तो ये एक सेक्टर्स हो गए। अब उस सेक्टर्स में कौन कौन सी डोमिनेट कंपनी है, बड़ी बड़ी कंपनी, अब उसको चूज करेंगे हम। तो बड़े प्लेयर क्या करते हैं, वो ऐसे किसी चीज को पकड़ते हैं, या तो टॉप में 3-4 कंपनी पकड़ लेंगे कि भाई हमने रिलायंस पकड़ ली, इन्फोसिस पकड़ ली, HDFC पकड़ ली और ICICI पकड़ लिया, एक्सिस पकड़ लिया, हम इस पे काम करेंगे। या कुछ होते हैं जो पर्टिकुलर सेक्टर पढ़ते हैं, हाँ भाई ये सेक्टर 20 साल से भी चल रहा है और आगे भी चलेगा, फूड सेक्टर पहले भी चल रहा था आगे भी चलेगा, तो हम फूड सेक्टर पे काम करेंगे। इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर, ऑटोमोबाइल सेक्टर पहले भी चल रहा था आगे चलो और चलता ही रहेगा, वाहन तो चलेंगे चलेंगे। तो कुछ प्लेयर ऐसे होते हैं जो इस सेक्टर को पकड़ते हैं, समझ रहे हैं आप, इसी सेक्टर को पकड़ते हैं और उसी में मोस्ट इंपॉर्टेंट जो कंपनीज होती हैं उस पर काम करते हैं। वो पर्टिकुलर सेक्टर पर्टिकुलर स्टॉक पे काम करते हैं, उनको बोलते हैं दोस्तों स्पेशलिस्ट मार्केट मेकर्स।
जो पर्टिकुलर उसी सेक्टर उसी स्टॉक में liquidity प्रोवाइड करते हैं, उसी शेयर को खरीदते हैं बेचते हैं। अब ऐसा तो है नहीं कि अगर एक रिलायंस की हम बात करें, सपोज करिए कि जो निफ्टी 50 ही टॉप कंपनी है, रिलायंस की बात करें एज एन एग्जाम्पल के तौर पे, तो ऐसा तो नहीं कि वो एक ही प्लेयर है कि वो उसी पे काम कर रहा है। जो टॉप मोस्ट कंपनी है, जाहिर सी बात है टॉप मोस्ट कंपनी है तो बड़े बड़े प्लेयर भी तो टॉप मोस्ट में ही काम करेंगे। अगर वो एक लाख करोड़ रुपए आज इन्वेस्ट करेंगे, खरीदेंगे, तो सामने वाला भी होगा बेचने वाला। वो ऐसे सेक्टर चूज करते हैं जहां पे बड़े बड़े प्लेयर आए। ऐसा नहीं है कि कोई भी कंपनी पकड़ ली उसने, चल भी हम ही खरीद रहे हैं हम ही बेच रहे हैं। उनका भी ये सेटअप होता है, लॉजिक होता है, वो इसी चीज पे काम करते हैं, वो liquidity प्रोवाइड करते हैं। आपने देखा होगा बड़ी बड़ी जो कंपनियां होती हैं, स्टॉक होते हैं पर्टिकुलर स्टॉक में, उसमें आप कितने शेयर खरीद लो बेच लो, तुरंत एग्जीक्यूट होता है। रिलायंस में आप कितने शेयर खरीद लो बेच लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि वहां पे liquidity है। कैसे है भाई? वो इन्हीं प्लेयर्स के थ्रू है। HDFC bank जो टॉप मोस्ट कंपनीज है, निफ्टी 50 की बात आती है, बैंक निफ्टी पर जो उसकी टॉप मोस्ट कंपनी है, उसमें liquidity क्यों ज्यादा मिलती है? क्योंकि की प्लेयर उसमें काम करते हैं, वो उसी सेक्टर को बढ़ते हैं। तो आपको अगर वैसा की प्लेयर बनना है तो आपको बनना पड़ेगा स्पेशलिस्ट मार्केट मेकर्स, ठीक है, जो उसको मैनेज करते हैं, जो उसको चलाते हैं, जिनमें ताकत होती है कि हाँ हम इस स्टॉक प्राइस में अच्छा पैसा कमा लेंगे, ठीक है। जैसे मैंने आपको रेसिस्टेंस सपोर्ट पढ़ाया था, ट्रेंड एनालाइज पढ़ाया, तो आपको ध्यान होगा कि मैंने आपको आगे का रिलायंस का व्यू मैंने आपको दिखा दिया था कि 3 साल से रिलायंस में क्या मूवमेंट चल रहा है और आगे क्या मूवमेंट चलने वाला है। और आप आज 2023 चल रहा है, ठीक है, नवंबर स्टार्ट हुआ है, नवंबर की आज 2 तारीख है, और आप देख लीजिएगा कि आने वाले टाइम पे क्या उसी हिसाब से वो चलेगा। अगर आप 2 महीने बाद या 3 महीने जब भी आप वीडियो देख रहे हो तो आप 2 महीने प्रीवियस का रिलायंस का चार्ट देखेगा और आज का देखेगा और देखेगा कि हाँ जो नारायण सर ने बताया था ट्रेंड एनालाइज में, रेसिस्टेंस सपोर्ट में, क्या वैसी ही ट्रेंड एनालाइज में क्या वैसे ही रिलायंस काम कर रहा है। और मुझे कमेंट करिए अगर वैसे ही काम कर रहा है और आपने हर एंट्री एग्जिट लिया है, एजुकेशन पर्पस के लिए मैं बता रहा हूँ, हर आपने उस हिसाब से करा है और आपको हुआ है, तो आप मुझे कमेंट करिए कि हाँ सर वैसे ही काम करा है रिलायंस ने, ठीक है। तो वो कौन करता है? वो यही बड़े प्लेयर करते हैं। वो ज्यादा दिमाग नहीं लगाते दोस्तों, वो 10 12 100 इंडिकेटर नहीं लगाते, वो बहुत सिंपल लैंग्वेज में बहुत सिंपल तरीके से ट्रेड करते हैं, जैसे मैं आपको बता चुका हूँ ट्रेंड एनालाइज में, प्राइस एक्शन में, ठीक है, ये सब मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब आप समझ गए कि स्पेशलिस्ट मार्केट मेकर्स कौन होते हैं।
trading strategies, जैसे मैंने आपको बताया दोस्तों, स्ट्रेटजी जो आपको पता है कि एक स्ट्रेटजी तो बनानी ही पड़ेगी, एक सेटअप आपको बनाना ही पड़ेगा, उसके अलावा कोई और चारा नहीं है trading करने का। कैसे होगा कोई दिक्कत नहीं है, हम सीरीज बना चुके हैं बेसिक बेसिक कॉन्सेप्ट के लिए, वो सब आप सीखते जाओगे और पता होना चाहिए। जैसे मैंने आपको बताया स्ट्रेटजी में हमें ये पता होना चाहिए कि हमें क्या बनना है। तो ये पार्ट क्यों है, आपको अपनी स्ट्रेटजी में इसे इंक्लूड करना ही पड़ेगा, आपको market structure को इंक्लूड करना पड़ेगा जिसमें आप काम करना चाहते हो, जो आप बनना चाहते हो, और उसमें आपको अपना की प्लेयर भी अपने आप को चूज करना पड़ेगा कि हाँ मुझे ये की प्लेयर बनना है, मुझे अपनी market structure को इस हिसाब से फॉलो करना है। आपका जो स्ट्रेटेजी है वो इसी हिसाब से बननी चाहिए, उसकी रूपरेखा ऐसी बननी चाहिए कि हाँ मुझे ये बनना है तो मैं उसी हिसाब से बनाता चलूं। ऐसा ना हो जैसे मैंने आपको बताया कि हमने संस्कृत पढ़ ली, इंग्लिश पढ़ ली, उर्दू पढ़ ली, सब पढ़ लिया, ज्योग्राफी पढ़ ली, पर हमें जो बनना था उसमें तो वो आया नहीं, क्योंकि हमने डिसाइड ही नहीं करा, क्योंकि हमने डिसाइड ही नहीं करा कि हमें बनना क्या था। अगर आपको stock market का राजा बनना है, महाराजा बनना है, आपको बनना है कि हाँ मैं चला सकता हूँ, मैं कर सकता हूँ, रियलिटी में अगर आपको stock market सीखना है तो आपको पता करना पड़ेगा, आपको समझना पड़ेगा कि मुझे क्या market structure चाहिए और क्या मुझे की प्लेयर बनना है। उसके बाद स्टेप बाय स्टेप उसी चीज को फॉलो करना, उसी चीज में आपको आगे बढ़ना है। ठीक है, तो स्ट्रेटजी में आपको ये फॉलो करना ही पड़ेगा। ठीक है, क्योंकि आपको डिसीजन अगर लेना है तो डिसीजन लेने के लिए आपको पता है ये सब करना पड़ेगा, ये जरूरी है। ठीक है दोस्तों, अगर आपकी कोई भी क्वेरी है किसी भी चीज को लेके, या आपको कुछ भी समझ नहीं आया या कुछ भी, तो आप मुझे इस मेल आईडी का यूज कर सकते हो, iampatienctrader@gmail.com। और आप हमें दोस्तों मल्टीपल सोशल मीडिया पे भी फॉलो कर सकते हो, Facebook, Instagram, Twitter, I patience trader, जिसमें हम अपडेट देते रहते हैं। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि इतनी अच्छी कंटेंट के साथ आपने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा, बेल आइकन दबा दिया, फिर भी नहीं करा कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, अभी के अभी आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइए, क्योंकि मैं आपको बता रहा हूं आपको अपडेट रहना है। अपडेट के लिए आपको जैसी हमारी वीडियो अपलोड हो तुरंत आपको देखना है और उसके नोट्स बनाने हैं। ठीक है, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्त और उन लोगों को शेयर करिए जो वास्तव में सीखना चाहते हैं, क्योंकि मैंने आपसे पहले ही बोला है कि हमारा मेन मकसद है आपको पैसा कमाना है सीख कर, ना कि टिप्स पर। तो मैं चाहता हूं कि कम से कम 1 करोड़ लोग सीखें और पैसा कमाएं। ठीक है, आप समझ गए। अगले टॉपिक में बिल्कुल दोस्तों मुलाकात होगी, तब तक के लिए thank you.